हे गाइस वेलकम बैक तो माई चैनल धार्णिकार्ज वर्ड आज मैं बनाने वाली हूँ बच्चे हुए चाशनी से एक स्वीड डिश उसको मीठा चिल्ड़ा या फिर मालपुआ भी बोलते हैं वह बहुत टेस्टी भी लगता है बच्चार्ट करने से पहले में फोलना चाऊंगी नीचे दिये गए रड़ बटन को प्रेस किजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करिए और बाजू में बैल आइकन भी है उसे प्रेस करिए ताकि आपको मेरे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आती रहें तो चलते हैं अब वीडियो की तरफ तो मैंने या बज्चा हुआ चाशनी लिया है अरंड वन एंड हाफ कप होगा यह सो मैं अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके आटा मिक्स करूंगी हमें इसे मिक्स करके इसका एक पेस्ट बनाना है तो यह बैटर रेड़ी हो गया है और इसका कंसिस्टेंसी ऐसे फ्लोई टाइप होना चाहिए मैंने या तवे में थोड़ा सा तेल लेड़ किया है और फास्ट फैन रखा है तो वह गरम हो गया है अब मैं इसमें वह बैटर आड़ कर दिया हूँ इसे चमच की हेल्ट से उसे फैला देना है तो इसमें साइड में हमें तेल आड़ करना है गास मीडियम फ्लेम में है तेल करने के बाद इसे हमें ऐसे पलट देना है अब हमें दूसरे साइड से ऐसे ही पकाना है थोड़ी देर के लिए तो मैंने इसे फिर से फ्लिप कर दिया अब हमें इसे फिर से दो तिन मिनिट पकाना है तो यह रेडी हो गया है अब है तो मैं आपको एक और करके बताती है सेम प्रोसेस करना है अब साइड में से तेल आड करेंगे तो हमें इसे फिर से फ्लिप करना है इसे बनाने में जादा टाइम ने लगता है अब हमें इससे फिर से एक दो मिनिट पकाना है यह बहुत टेच्टी भी लगता है सब फिसे फिलिप करेंगे तो यह भी रेडी हो गया है तो ऐसे ही मैं आप पूरा बैटर का मालपुआ या मिठा चिल्डरा आप जो भी बोलते हो बना दूगी तो हार मीठा चिल्डरा और मालपुआ इस रड़ यह देखिए यह बहुत ही टेच्ट लगता है तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो और यह रेसीब पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लेट मी नो इन दे कमेंट्स आपको यह कैसा लगा तो मैं अब यह टेस्ट करके बताती हूं कैसा बता और मैंने इसमें कोड़ासां काजु भी एड़ है गाल मिशीन के लिए आप इसको आचार या चतनी के साथ भी खा सकते हो या फिर कड़ी के साथ खा सकते हो या फिर यह एसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है और आप यह बहुत ही जबनी बना है आप लोग ज़रू ट्राइ कीजेगा और मैं को कमेंट्स में बताएगा कि कैसा लगा आपको यह एंजोई करती हूं सो सी इन मैं नेक्स वीडियो एंजॉई बाहा यह